Hello and welcome friends, स्वागत है आप सभी का YouTube channel masters in ethical hacking पे। तो दोस्तों आज लेकर आया हूँ मैं आप लोगों के लिए एक बहुत ही ज़बरदस्त वीडियो। आज की इस क्लास में हम जानेंगे कि किस तरह से हम अपने मोबाइल फ़ोन की मदद से cyber security से रिलेटेड बहुत सारा काम कर सकते हैं। इवन जिन लोगों के मन में एक और वर्ड आ रहा होगा, आप समझ ही गए होंगे हम डिस्कस कर रहे हैं जिस चीज़ के बारे में, यानी कि क्या आ, मोबाइल की मदद से Ethical Hacking भी की जा सकती है, या आ, ऐसे बहुत सारे टर्म्स होते हैं जैसे कि बहुत सारे लोगों के मन में सवाल होंगे कि क्या किसी दूसरे के फ़ोन पे हम एक्सेस कर सकते हैं, क्या ये पॉसिबल है, किस हद तक हो सकता है, इस तरह की बहुत सारी चीज़ें। तो ये जो जितने भी सवाल हैं आपके मन में आ रहे हैं, इन सभी का जो आंसर है वो आपको इस वीडियो में मिल जाएगा कि किस तरह से हम कर सकते हैं, क्या पॉसिबिलिटीज़ हैं, लीगलिटीज़ हैं और भी बहुत सारी चीज़ें। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज की इस इंटरेस्टिंग क्लास को, जिसमें हम जानेंगे कि किस तरह से मोबाइल हमारे लिए हेल्पफुल हो सकता है। तो सबसे पहले मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा कि ये जो वर्क है वो कैसे करेंगे, मतलब जो टूल्स हैं वो कौन-कौन से हैं। तो सबसे पहले हम बात करने वाले हैं, उस टूल का नाम है जिम्पेरियम का ये टूल है जयंती के नाम से, काफ़ी ओल्ड भी है और फेमस भी है। इसकी अगर हम खास बात करें तो आप यहाँ पे देख सकते हैं मोबाइल सिक्योरिटी ऑडिट सिंप्लीफाइड्स, यानी कि इसकी मदद से आप पेनेट्रेशन टेस्टिंग का काम बड़ी आसानी से कर सकते हैं। यानी मोबाइल बेस्ड पेनेट्रेशन टेस्टिंग ये जो टूल है, पेनेट्रेशन टेस्टिंग में किसी भी वेबसाइट के अंदर की कमियों का पता लगाना हो, और देखो बग्स ही सबसे बड़ी मेन चीज़ें होती हैं कि बग्स की मदद से हम कैसे कैसे वर्क कर सकते हैं। जो काम आप जैसे काली लिनक्स के टूल्स की मदद से करते थे वो काम आप इस टूल की मदद से बड़ी आसानी से कर सकते हैं। यानी पेनेट्रेशन टेस्टिंग आपका बहुत आसान हो जाएगा। आप देख सकते हैं इससे क्या-क्या वर्क किया जा सकता है। इन सब के अलावा वल्नरेबिलिटी स्कैन, रिपोर्ट्स क्रिएट करना, ये सारा काम इस टूल की मदद से बड़ी आसानी से किया जा सकता है। और ये iOS के लिए भी अवेलेबल है। डाउनलोड लिंक इसी में आपको मिल जाएगा। तो दोस्तों ये काफ़ी बेहतरीन टूल लगा, इसका कुछ एक वीडियोज़ आपको हमारी प्लेलिस्ट में भी मिल जाएंगी मोबाइल वाली में। अब हम बात करते हैं कि कंप्लीट जो मोबाइल है वो cyber security के लिए काम करे। मान लीजिए हम जो भी काम काली लिनक्स पे करते हैं वो सारे के सारे काम हमें मोबाइल पे करने हैं, तो क्या ये पॉसिबल है? तो बिल्कुल दोस्तों ये पॉसिबल है। यहाँ मैं जो दूसरे टूल का नाम बता रहा हूँ उसका नाम है काली लिनक्स नेट हंटर। तो काली लिनक्स का नेट हंटर जो ये वर्जन है स्पेशली मोबाइल फ़ोन के लिए बनाया गया है। आप यहाँ पे देख सकते हैं काली नेट हंटर, और इसके अंदर वो सारे टूल जो काली लिनक्स के अंदर काम करते हैं वो सारे टूल इसी के अंदर काम करते हैं। आप चाहें तो इस स्क्रीन की मदद से अंदाज़ा ले सकते हैं कि भाई आपने फ़ोन को कनेक्ट किया है और यहाँ पे एक स्क्रीन पे आप उसे एक्सेस कर पा रहे हैं कीबोर्ड की मदद से। तो बहुत आसान है, इजी टू इंस्टॉल है। और जो भी वर्क आप यहाँ पे देखिए वाईफाई जैसे टूल भी इसमें वर्क कर रहे हैं, तो इसके बाद तो कुछ रह नहीं जाता। तो पूरे के पूरे जो नेट हंटर है, मतलब काली, एक तरह से मिनी काली लिनक्स आप इसे कह सकते हैं। अब हम बात करते हैं एक और बहुत ज़बरदस्त टूल के बारे में जिसका नाम है ड्रॉइड बॉक्स। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये कॉन्फ़िगरेशन सेटिंग्स के लिए, फायरवॉल सेटिंग्स, कॉन्फ़िगरेशन सेटिंग्स और दूसरे अलग अलग तरह के कई काम करने के लिए इस टूल को बनाया गया है।
यहाँ पे ये सारी चीज़ें क्लियरली दिखाई गई हैं। अगर आपको जैसे स्कैनिंग वाला वर्क करना हो तो वो भी आप इसमें बड़ी आसानी से कर सकते हैं। जैसे कि आप यहाँ पे देखेंगे फायरवॉल, हनी पॉट्स, मतलब काफ़ी सारे फीचर्स इसमें आपको मिल जाएंगे और ये गूगल प्ले स्टोर पर ही अवेलेबल है। तो गूगल प्ले स्टोर का ये टूल ये भी काफ़ी ज़बरदस्त है, बड़ी आसानी से आपके सारे कामों को करके देगा। अब हम चलते हैं उन लोगों के लिए जिनके मन में ख्याल आ रहा था कि क्या आ, हम फ़ोन पे जो है देख सकते हैं कि कौन क्या कर रहा है, कॉल डिटेल्स वगैरह, इस तरह की इन्फॉर्मेशन देखनी हो, लोकेशन देखनी हो, तो क्या ये पॉसिबल है? तो दोस्तों ये पॉसिबल तो है लेकिन लीगल नहीं है अगर हम बात करें, क्योंकि देखिए अगर as a parental parental control की हम बात करें कि जैसे पेरेंट्स हैं वो अपने बच्चों का देखना चाहें कि भाई वो फ़ोन पर क्या कर रहे हैं, आ, किस तरह की एक्टिविटीज़ उनकी है, तो उस हिसाब से ये काफ़ी अच्छा है। एम्प्लॉयज़ पर नज़र रखने के लिए काफ़ी अच्छा है, आप यहाँ पे देख सकते हैं हर चीज़ को ये प्रॉपरली रिकॉर्ड और मेंटेन करके आप तक प्रोवाइड कराता है। तो काफ़ी अच्छा टूल है, फ्री और ट्रायल वर्जन दोनों में ये आपको मिल जाएगा। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं इसके अंदर की जो फैसिलिटीज़ हैं वो क्या-क्या हैं। तो ये काफ़ी अच्छा टूल है। यहाँ आप इसे अपने फ़ोन पे इस्तेमाल कर सकते हैं या जो पेरेंट्स अपने बच्चों पे नज़र रखना चाहते हैं उनके हिसाब से भी काफ़ी बेहतरीन टूल है। और ऐसा ही एक और बहुत बेहतरीन और ज़बरदस्त टूल है जो कि वर्ल्ड्स के नंबर वन में इसका नाम आता है। तो एग्जैक्टली मतलब बात ये है कि आप इसका अगर मिसयूज़ करते हैं ना, गलत तरीके से यूज़ करेंगे तो ये एक अपने आप में लीगल नहीं होता है। तो बाकी इन सब के अलावा आप देखेंगे इसके फ़ीचर्स काफ़ी अच्छे हैं। यहाँ से आप इंस्टॉल करने के बाद आप अपनी ईमेल आईडी की मदद से ये सारी चीज़ें देख सकते हैं। आप देखेंगे इसमें काफ़ी सारी चीज़ें हैं, जैसे फ़ोटो इमेजेस आप देख सकते हैं, ब्राउजिंग हिस्ट्री है, चैटिंग वाला जो है, वो सारी चीज़ें आप यहाँ पे इसे देख पाएंगे। तो ये था हमारा आज का वीडियो। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आप चाहते हैं ऐसे वीडियो मैं फ्यूचर में लेकर आऊँ तो देखते रहिए YouTube channel masters in ethical hacking. Thank you friends, good bye.